हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम प्रभात कुमार है और मैं आपको अपने चैनल Shuprabhat87 पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम लोग Rainbow Class 4 से लेसन नंबर 9 पढ़ने वाले हैं, जिस लेसन का नाम Open a book है। फ्रेंड्स, इसके पहले के जो जितने भी लेसन्स हैं उन सभी लेसन्स का मैंने हिंदी अनुवाद अपलोड कर दिया है अपने इस चैनल पर। अगर आप लोगों ने उन videos को नहीं देखा और देखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक करें, वहाँ पे मैंने आपको वीडियो की लिंक दे रखा है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग आगे बढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि Open a book इस छोटे से पोएम में ऑथर हमसे क्या कहना चाहता है और हमें क्या समझाने की कोशिश कर रहा है। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि Open a book का हिंदी मतलब क्या होगा। तो Open a book का हिंदी मतलब होगा किताब खोलो। ओके, कभी छोटे-छोटे बच्चों से कह रहा है कि बच्चों किताब खोलो। ओके, और किताब तुम खोलोगे तो तुम्हें क्या-क्या चीज़ें मिलेंगी, कौन-कौन सी चीज़ें सीखने को मिलेंगी, ये सारे टॉपिक जो है इस छोटे से पोएम में कवर किया गया है। हालांकि ये पोएम बहुत ही देखने में छोटा है, लेकिन इस छोटे से पोएम के माध्यम से कवि हमसे बहुत कुछ बातें कहना चाहता है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग लेसन को स्टार्ट करते हैं। Open a book and you will find people and place of every kind. चलिए यहाँ तक हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि open a book and you will find, find का मतलब मिलेगा, ठीक है। People and places of every kind, every kind का मतलब क्या है, हर तरह के। तो चलिए अब हम लोग इसको समझ रहे हैं कि जब तुम अपनी किताब को खोलोगे या किताब खोलो और तुम देखो कि तुम्हें बहुत तरह के हर प्रकार के लोग मिलेंगे, हर प्रकार की जगहें मिलेंगी और हर प्रकार के चीज़ों को देखने को मिलेगा तुम्हें, राइट। इसका हम लोग एक और तरीके से अर्थ समझ सकते हैं कि किताब खोलो और तुम देखोगे बहुत प्रकार के लोगों को और बहुत प्रकार की जगहों को तुम्हें देखने को मिलेगा। Open a book, किताब खोलो, एंड you can be, और तुम बन सकते हो। तुम किताब खोलो या किताब को पढ़ो और तुम किताब पढ़ करके बन सकते हो। एनीथिंग, एनीथिंग का मतलब जो कुछ भी, मतलब that you want to be, जो तुम बनना चाहते हो, जो कुछ भी तुम बनना चाहते हो तो किताब को खोलो और उसको पढ़ो, और तुम किताब को पढ़ोगे तो जो कुछ भी बनना चाहते हो तुम, वो तुम आसानी से बन सकते हो। Open a book, किताब खोलो, एंड you can share, और तुम शेयर कर सकते हो। शेयर का मतलब बांट सकते हो। वंडर्स का मतलब आश्चर्य, आश्चर्य वर्ड्स मतलब जो आश्चर्य वर्ड्स हैं, जैसे कि बहुत सारे ऐसे वर्ड्स होते हैं जो बच्चों को पता नहीं होता है, तो ऐसे वर्ड्स जो तुम नहीं जानते तो तुम किताब खोलोगे तो वो सारे वर्ड्स तुम्हें मिलेंगे और वो वर्ड्स तुम दूसरों को बता सकते हो। You find there, और तुम्हें ये सारी चीज़ें कहाँ मिलेंगी, बुक में मिलेंगी। ओके, Open a book, किताब खोलो, एंड I will to, और मैं भी, यहाँ पे देखो तुम किताब खोलो और मैं भी खोलूँगा। You read me, you read to me, तुम मुझे पढ़ाओ, एंड I will read you, और मैं तुम्हें पढ़ाऊँगा।
तो फ्रेंड्स इस लेसन को हम लोगों ने पढ़ा और इस छोटे से लेसन में हमसे कभी यही कहना चाहता है कि किताब खोलो और किताब खोलते ही जब तुम्हें बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी, बहुत प्रकार के लोग, बहुत प्रकार के जगह तुम्हें देखने को मिलेंगी या पढ़ने को मिलेगा। किताब खोलोगे तो तुम जो बनना चाहते हो वो बन जाओगे, जो कुछ भी तुम्हारे मन में इच्छा है वो तुम बन जाओगे। किताब खोल के तुम आश्चर्य आश्चर्य वाले वर्ड्स को तुम सीख जाओगे और वो वर्ड्स दूसरों को बताओगे। चलो तुम भी किताब खोलो और मैं भी किताब खोलूँगा, तुम मुझे पढ़ाओ और मैं तुम्हें पढ़ाऊँगा। तो ये छोटा सा लेसन था और छोटा सा लेसन में ये पोएम हमको इतनी सारी बातें हम लोगों से बता रहा है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो जो बुक्स होते हैं हमारे लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंस होते हैं, उन्हें हमें पढ़ना चाहिए और बुक्स से हमें बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलती हैं। तो I hope कि ये वीडियो आप लोग के, के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा और इसमें किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई होगी। तो मिलते हैं फ्रेंड्स इसके अगले लेसन में। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching this video.